है गाईज विल्कम तो माई चैनल गितांजरे हीज गाईज किसी ने एक टॉपिक सजिस्स किया था मुझे कि क्रश के ऊपर आप रीडिंग डालिये आज तो हुली के कारण मैं बहुत ज़्यादे बीजी थी इसलिए चैनल पे आज मैं कोई वीडियो डाली नहीं पाई बट ज जुजवाला सागरे है तो बहुत से लोगं गन्फीज होते हैं गितांजरे इस चैनल का नेम है बट माई नेमी जुजवाला सागरे एन यस लोग रिडिंग के लिए पूछ रहे है तो थोड़ा कन्फीज वहां पे हो जाते लोग तो इसलिए मैं नहीं बोला तो अभी मैं काम कर रहे हो, एक ही जगह पे आप पढ़ रहे हो, या फिर एक ही जगह पे आप रहते हो, या फिर आप relatives हो, मतलब आप contact में हैं, बट आपका उस तोर पे कोई connection, communication नहीं हो रहा है, बट आपके मन में चल रहा है, कि आपके मन में उस person के लिए कुछ feeling है, या फिर आप ज़रना चाहते हैं, उस पस जो भी crush आपको, आप जिसके लिए भी सोच रहे हैं, देख रहे हैं, तो उसके मन में आपके लिए क्या चल रहा है, तो ये में निकालूँगी कि आपके जो कोई भी crush है, उनके मन में आपके लिए क्या feeling है, मस्त भारिश हो रही अभी यहाँ पर, बहुत माहल ठंडा और बिल्कुल शान थे, इससे और अच्चा क्या रहेगा, उनिवर्स ये मुझे गाइड करें, कि जो भी मेरे दर्शक के वीडियो देख रहे हैं, उनके जो crush है, उनकी feeling मेरे दर्शक के लिए क्या है, कि नौ सोर्स, आप बिल्कुल स्ट्रेट फॉर्वर्वर्वर्ड लगते ही हूं मुझे बात करने में, और मुझे लगता है आप अपने ही मतलब फ्रेंज के साथ, ऐसे आप हमेशा गिरे रहते हो, और आपको ऐसे चिक्मीज उपणी बाते करने अच्छा नहीं लगता है, आप बिल्कुल स्ट्रेट फॉर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व या फिर आप कम बात करते हो, या फिर आप जो भी बात करते हो, तो वो थोड़ा रूर्ड सवांड होता है, ऐसा उनको लगता है एक मतलब ये भी हो सकता है कि हो सकता है आप पे बहुत ज्यादा restrictions है ऐसा लगता है ये definitely लोगों के लिए है जो relatives है बट जिन्हों ने अभी भी अपनी feelings एक उसरे के साथ कुछ ज्यादा बोली नहीं है बट ये चल रहा है उनके लिए E-reading हो रही है कि उनको पे लगता है आप पे बहुत जधे restrictions है बहुत ज़्यादा आप पे conditions रहती है जिसके कारण आप खुलके किसी से बात नहीं कर पाते मिल नहीं पाते आप या तो अकेली रहते या तो आप कि वह चाहते हैं आप से मिलना आपसे बात करना बट वह कर नहीं पाते हैं आपके person मतलब आपके जो crush है वो stock आपको बहुत करते है stock online भी कर सकते है या फिर friends के जरीए जिसे और के जरीए आपके information लिखालते है मतलब वो चाहते हैं आपसे मिलना बात करना बड़ यह होने पाता देखिए new start चाहते है आपके person यह आप लोग ना हो सकते हैं एक की जगा पर काम कर रहे हैं इस दिखिए में क्या बोलो अगला वरा कार्ट लवरा कार्ट उनके वहन में आपके लिए प्यार है फिलिंग से एंजल बहुत अच्छे से मेसेज दे रहे अभी वो चाहते है बट मुझे लगता है न आप आप पर बहुत ज्यादा फामिली रेस्टिक्शन्स है रिस्पॉंसिबिलिटी या आप पर बहुत ज्यादा है उस कारण आपसे उनका मिलना नहीं होता है या फिर वो खुद बहुत ज्यादा बिजी है या फिर उनके बहुत गडगड़ा टोरी रही बारिश बहुत अच्छे से आ रहे है लिए हाथों में बोल रही थी कि आपके जो परसन है न वो या तो खुद बहुत सारा लोगों से गिरे हुए रहते हैं और चाहते आपसे मिलना या उनक सकते हैं आपके एनर्जी हो सकते हैं बट एक एनर्जी है से डेफिनेटली है कि वह मिलना चाहते हैं मिलने ही पाते हैं बात करना चाहते हैं कर नहीं पाते हैं उसके टीक नीचे काड़ा है सेवन आफ कॉप्स ऑफ्शन्स बहुत है या तो आपके सा आपके लाइफ में या तो उनके life में उनके उपना बहुत ज़्यादा options है, जिसके कारण वो चाहते हैं आपसे मिलना, बात करना, चीजे बढ़ाना, बट वो होने पाता है, ये आपकी एनजय हो सकती हैं, उनके एनजय हो सकती है, या तो आपके life में बहुत सारे options हैं, person हो सकते है, family हो सकती है, work हो सक लगता है तो इसका रण आपको नहीं पॉसिबल रहता है इतना उन पे ज़्यादा फोकॉस करना टाइम देना या फिर यह सिटूइशन इस सिन्यार उनका भी हो सकता है आप उनको बहुत ज़्यादे ब्यूटिफुल एट्रेक्टिव लगते हैं जिस तरह से आप अपने आप बहुत अट्रेक्टिव आप बहुत खुबसूरत लगते हो मुझे देखिए करना चाहते हैं काम आपके साथ रिलिशिंशिप में मत्म रिलिशिंशिप नहीं बूलेंगी अभी रिष्टा बढ़ानी के लिए शुरुवात करना चाहते हैं ठीक इसकी नीचे आते हैं इसको क परिशानी में डाल रही है कि इन चीजों को लेकर एंजाइटी हो रही है ओप्शन से या तो आपके लाइफ में या तो उनके लाइफ में क्वीन ओफ सोर्स कौन है जिससे वो प्यार करते हैं कि आप मतलब ऐसे नहीं कि बिल्कुल हाय बेबी शोना वाले आपकी एनरजी जो बात है सामने बोलो सही से बोलो आप हर चीज के लिए आप दयार रहते हैं तो इस कारण वो थोड़ा सा रुक रुक के आपसे मतलब बोलू या ना बोलू ऐसा भी उनका एक माइंसेट रहता होंगा कर या ना करें या आप हमेशे आपने फ्रेंड्स के सरावनिंग रहत है तो किस तरह से मिला जाए किस तरह से बात बढ़ा ही जाए इन चीजों में आपके परसं रहते हैं इस सोच में रहते हैं मैं फिर भी ना राइस क्लेरिफाइज करंगे इनरजी भी नो-अशोर्स के एनरजी क्यू एं यहाँ पर और पर फ्ली एंपरोड आई है मतलब ना आपके person या तो खुद ऐसे उनका ऐसा status है जहांसे वो openly कुछ चीज़े नहीं कर पाते हैं या तो उनके family में उनके father figure कोई है जिनका बहुत ज़्यादा control उन पर है क्यों आप सोर्स के energy यहां पे क्यों है इंजस प्लीज मुझे बताए देखिए queen of swords को तो clarify कर रहा है king of pentacle and king of क्या बूलो king of cup मुझे लगता है ना आप ऐसे person है अगर आप कोई female है और अपने कोई male person के लिए आप देख रहे है तो यह आपके person ना जितना बात करने में अगर रूड है अगर male है और female के लिए देख रहे है तो यह उनकी भी energy energy guys तो male female नहीं रहता है बट आपकी जो person है ना वो जितना बात करने में रूड है लोगों का अराम समत से पटक से कट कर देते यह चीज़ यह करते हैं तो बट उतने ही वो उनके दिल में प्यार है उतने ही वो बिल्कुल पराव डिल्क परिसों पैसे ऱाए जाता है किस तरह से बात की जाते किस तरह से स्ट्रेबल करने फॉंडेंशन बनाई जाता है आपके परशन एक दम सूजभूज्वाले बिल्कुल प्यार बरे दिल वाले परसन है बट उनको न शायद जता ना आता नहीं है या फिर यह energy आपकी भी हो सकती है guys, दीखिए energy vice versa हो सकती है, आप, आपके person सोचते हैं कि yes, आप हो person है, जो बिल्कुल समझारी वाले person है, सोच समझ कर हर चीज करने वाले person है, आपको कुछ भी step गलत नहीं होता होगा कभी ही, but आपको बस बात करना नहीं हाती, कि मतलब प्यार से बात नहीं कर पाते हैं, जता नहीं पाते हैं, बट जहां के वो आपके परसन के लगता है, आपके दिल में बहुत सारा प्यार है, एक कूमल रिजए है आपका, ऐसा आपके परसन समझते हैं, दीजिए इसको clarify कौन कर रहा है, 9 of max का clarify कर रहा है यहाँ पर emperor, emperor के overall energy है, yes आप मतलब आपना आपके life में, आपके family में कोई ऐसे father figure है जिनका बहुत जादा मतलब रुदबा अपने family में है, जिनके single words के आगे कोई जाता नहीं है, एक दम मतलब आइसे आपके father या फे कोई fatherly figure person है, तो वो बहुत जादा controlling है, और वो बोलते हैं कि rules, regulation बहुत जादा follow करते हैं, और strict है, जिसके कारण आपके person आपसे बात नहीं कर पाते हैं, मिल नहीं पाते हैं, कि आपके father या तो बहुत जादा strict है, या फिर आपका nature source के energy, मतलब आप प्यार से बात करने वाले person तो नहीं लखते मुझे, प्यार दिल में है आपके, ऑप्यार बात करने वाले person नहीं लखते हैं, या तो आपके life में या फिर आपके family में कोई ऐसे person हैं, जिनके सामने किसी की कुछ नहीं चलते, किसी की दाल नहीं गलती, page of source का काट्यू है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर ट्विन फ्लैम भी हो सकते हैं लोगों के लिए कुछ ऐसी भी नुज आई हैं देखिए पेज आफ्सोर्स को क्लेडिफाई कर रहा है सेवन अफ बहुत प्रोटेक्टिव हो के चल रहे हैं आपके परसन मत स्टॉक भी करते अगर आप एक मोहलने में तो हो सकते हैं आपके परसन आपको गली से चोरी शुपके से टाका जाकी करते हैं या फिर अपने फ्रेंड के जरीया आपके हालवाल पूछते हैं खुद पर कोई चीज़ें आने नहीं चाहिए एस ओप्रेंटिकल्स तो मुझे लगता है यह इसे भी एक एनरजी के आप लोग एक ही जगह पर काम कर रहे हों या फिर आपके लोग आप मुझे फामिली रिलेटिव ही मुझे यहां पर मुझे तो इनरजी वही आई कि आपक अगरी कि यह परसंड वर्फट्ट में भी मिले है आपसे या फिर आप लोग एक ही इन्सिटुट में फिर कॉलेज में आप लोग पढ़ाई करते हैं इस और पेंटेकल के इनरजी क्यों है इस मुझे इंजर बताएं यहां पर इस और पेंटेकल के इनरजी क्यों है ईस नाइट शौर्स के इनरजी बिलकुल एक्षें ऐना चाते श्टार्ट भी करना चाते हैं इक एक्षण भी लेना चाते कंजरन चाते जैसे लिए उनको टाइम मिलता है वी और विए लोजीड मेंके आना चाते आपके पास या फिर जैसी उनके foundation बनता है तो definitely आना चाहते है lovers को clarify कर रहा है 9 of cups, yes आपको वो अपनी wish fulfillment मानते है 9 की energy याँ पर बहुत जादा reflect हो रही है आप लोगों को हो सकता है न 999 number बहुत दिखता है तो 999 जहां तक मैं समझती हूँ कि कोई एक karmic cycle end होने की energy रहती है आप फिर भी google देख लेना देखिए क्या ही volume है 7 of cups को clarify कर रहा है 2 of cups definitely twin flame connection है और आपके person मतलब जो भी crush है आपकी जिसके लिए आप पूछ रहे हो तो यह साप definitely आपने बिल्कुल सही पूछ रहे है आपको अगर लगता है आपके person आपसे उनके दिल में कुछ है तो yes definitely उनके दिल में है और इतना उतना नहीं धेर सारा प्यार है धेर सारा लगता भी हो शायद उनको कि आप उनका आपसे रिष्टा कुछ बहुत ज्यादा पुराना है नाइन पेंटेकॉस को क्लिरिफाई करा है या फिर फॉय फ्रेंट तो yes आप तो beautiful attractive लगता है बट बहुत कुछ मश्यकत उनको करनी पड़ेंगी आपके लिए बहुत किसी से जगड़ा करना पड़े फैमिली से करना पड़े फ्रेंट से करना पड़े या फिर आप कही काम कर रहे तो वहां पे कुछ चीजें सी हो जाए आपकी लिए बट यह definitely हो को competition तो है आपको पानी के लिए यहां पर option भी दितरा है तो आपके person का फटा है कि बहुत लोग आपको approach करते होंगे कि आप मुझे लगते हैं बहुत ज़्याद़ beautiful मुझे आप लगते हो या फिर अगर आप mail देख रहे हो तो आप बहुत ज़्याद़ हैंसम लगते हो और आपके पास option की कोई करनी नहीं है कि आपके person समझते है शायर इसलिए उनमें यह trust और insecurities anxiety जी चीज़े इसलिए उनमें आ रही है सेवना pentacles की energy 777 की भी energy आई है तो हो सकता है आपको 777 number दिख रहे हो ज्यादा 10 of vans 9 of vans 10 of vans 7 of pentacles की energy को clarify कर रहा है 10 of vans उनको चीज़े burden वाले लगती है क्यूंकि आसान तो नहीं है आपके पास आना अपने प्यार के जहार करना आपकी लिए कुछ चीज़े करना आसान तो यह नहीं बहुत पापड बिलने पढ़ने वाले हैं और इसी चीज़ को लेके सोच सोच के कितना काम करना है सोच सोच के यह चीज़े burden वाली उनको लगती है आप बट ओर अब्रेब को ओर के एनरजी और ओर आपको लेकर बहुत जादा शेक्सि़ एंर अच्छिन भी हैं और बहुत जादा प्यार दिजमाग में ऐसा नहीं किसीज़ के एट्रेक्शन के लिए और डी नहीं कृट अहां प्यार देक्रहीं यहां पर एक स्टेवल करेशन के साथ देख रहे हूं तो यस आपके ख्रश आपने गिल्कुल सवाल सही किया ख्रश की मन में आपके लिए फिलिंग मुझे यहां पर अभी की एनर्जी में मुझे लग रहा है और यह कैसे नहीं जनरल और कलिक्टिव रिडिंग रहती है किसी के साथ रेजुनेट हो स से निकाल जाती है आपके question जो focus करके meditate पहले सो meditation होते है उसके बाद कोई भी reading होती है तो वहां आपको सखी guidance मिल जाए तो यह थी आपकी छोटी से रिडिंग की आपकी क्रश की क्या feeling है आपके लिए वह विए आपको इसी तरह से मेरा उसला बढ़ाते रेना तेंक यू लुड़ी लुड़ी हाँ